हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज मैं जो टॉपिक चुना हूँ आर्टिकल 22 टू 28 तक मैं इसमें कवर करूंगा। या fundamental rights का तीसरा या चौथा क्लास है। इसमें देखिएगा, इसमें मैं तीन टॉपिकों को कवर करूंगा। जैसे कि मैं पढ़ा चुका हूं आपको, आपको मैंने स्वतंत्रता का अधिकार पढ़ाया था, उसमें 22 को छोड़ दिया था, मैंने आर्टिकल 22 को छोड़ा था, उसको इसमें कवर करूंगा। अब मैं इसमें शोषण के विरुद्ध अधिकार को कवर करूंगा, शोषण के विरुद्ध अधिकार को कवर करूंगा और साथ ही साथ धर्म की स्वतंत्रता यानी आर्टिकल 22 से लेके 28 तक कवर करने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लास्ट तक देखिएगा, अपने कमेंट के माध्यम से हमको बताइए कि वीडियो कैसा लगता है आपको। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आर्टिकल 22 कहता है गिरफ्-, किसी व्यक्ति को गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्रदान करता है। किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्रदान करता है। यहां पे दो शब्द हैं, एक गिरफ्तारी और एक निरोध। गिरफ्तारी यानी हिरासत। अगर मैं देखूं तो हिरासत क्या होता है? हिरासत दो तरीके का होता है। देखिएगा, हिरासत दो तरीके का होता है। एक दंड विषयक जिसे कठोर हिरासत कहते हैं, जो संविधान की 22 में परिभाषित करने की कोशिश की गई है, बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इसको परिभाषित किया है कि कठोर विषयक है जो कि कोर्ट के द्वारा, किसी भी कोर्ट या कानून के द्वारा, कानून के द्वारा सजा दिया जाता है। ठीक है, वो हिरासत है, किसी भी कोर्ट या कानून के द्वारा जो सजा दिया गया वह हिरासत दंड विषयक है, जिसे कठोर कहेंगे। ये हिरासत का मतलब क्या होता है? एक प्रकार की चेतावनी होती है, एक प्रकार का निवारक होता है कि वह व्यक्ति दोबारा उस कर्म को नहीं करेगा, ऐसी बातें होती हैं। ठीक है, दूसरा होता है निवारक। निवारक, निवारक क्या है? किसी को शक के आधार पर आपने हिरासत में ले लिया, शक के आधार पर, केवल शक के आधार पर। जैसे उदाहरण के तौर पे, जैसे कि कोई घटना हुई, घटना के बाद पुलिस ने किसी व्यक्ति को कि ये संदिग्ध है, ये ऐसा कर सकता है या किया होगा, जिसके ऊपर आरोप होता है, उसको हिरासत में ले लेता है। इस तरीके से दो प्रकार का हिरासत होता है, आपको नॉर्मली कानून में मिल जाएगा, दंड विषयक और निवारक। ठीक है, अब बात आती है कि 22 जो है वो किन किन बातों को कवर करता है। 22 की बातें कर रहे हैं तो 22 में देख लेते हैं कि किन बातों को कवर कर रहा है। आर्टिकल 22 जो मैंने कहा कि साधारण कानून से संबंधित या उसके निवारक, कैसे निवारण किया जा सकता है, इसके बारे में संक्षेप में बताता है। याद होगा मैंने पिछली क्लास में आपसे कहा था कि कुछ आईपीसी की धाराएं हैं जो कि fundamental rights की तरह यूज होता है, उसकी बात मैंने किया था। उसमें मैंने कहा था कि इन सारी बातों को भी कहा था कि ये संविधान में नहीं लिखा गया है और लिखा भी है तो अलग तरीके से लिखा गया है। तो मेरे दिमाग में एक चीज चलने लगा कि ये कहां पे लिखा है। तो 22 साधारण कानून से संबंधित कोई भी हिरासत होती है हिरासत होती है उसके खिलाफ जो उसमें क्या-क्या अधिकार देता है एक, एक, अ, सिटीजन को कौन से फंडामेंटल अधिकार देता है, इसकी बातें करें। वो जिस व्यक्ति को हिरासत में लिया जा रहा है उसको गिरफ्तारी के आधार की सूचना प्राप्त करने का अधिकार होता है। गिरफ्तारी का आधार, उसने क्या जुर्म किया जो आप उसे गिरफ्तार कर रहे हो, इसकी सूचना उसको प्राप्त करने का अधिकार है। दूसरा, विधि व्यवसायी से परामर्श और संरक्षण प्राप्त करने का अधिकार है। कोई भी, चाहे जो भी कर्म किया हो, चाहे जैसा भी कर्म किया हो, उसको एक वकील रखने और अपने, अपने दोष को निवारण के लिए सबूत इकट्ठा करने का अधिकार होता है। ये देखिएगा, विधि व्यवसायी से परामर्श और संरक्षण प्राप्त करने का अधिकार भी एक मूल अधिकार है। किसके तहत? article 22 के तहत। ठीक है। और, और जब जो व्यक्ति हिरासत में लिया गया उसको 24 घंटे के भीतर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना ही पड़ेगा। 24 घंटे के अंदर अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी डीएम, ये जो आईएएस होता है, अगर इसने हिरासत को गलत पाया तो उसको संरक्षण प्रदान करने का प्रथम अधिकार जो है, संरक्षण प्रदान करने का प्रथम अधिकार डीएम का कर्तव्य बनता है, जो कि हम लोग तैयारी कर रहे हैं बनने के लिए। ठीक है, फिर से देखते हैं, गिरफ्तारी के आधार जानने की अधिकार होता है, विधि व्यवसायी यानी वकील नियुक्त करने और अपने, अ, जुर्म को सा-, अपने जुर्म के खिलाफ साबित करने का अधिकार होता है। 24 घंटे के भीतर डीएम के समक्ष प्रस्तुत होने का अधिकार होता है। अब बात करते हैं इनके निवारण में क्या अधिकार देता है article 22। article 22 कहता है व्यक्ति की हिरासत किसी भी आधार पर 3 माह से अधिक नहीं बढ़ाया जा सकता। कितने? 3 माह से अधिक नहीं बढ़ाया जा सकता। ध्यान दीजिएगा, मैं स्टार बना रहा हूं यहां पे। बात हुआ 44वें संविधान संशोधन में, 44वें अमेंडमेंट एक्ट 1978 में। 1978 में हुआ ये कि इसको 2 से 2 माह कर दिया गया। ये देख लीजिएगा, ये मुझे थोड़ा सा कम सही लग रहा है, 2 माह कर दिया गया। इसकी मुझे एग्जैक्ट नहीं है, 2 की 3, 2 या 1 2 माह हुआ था, इसको देख लीजिएगा, मैं कमेंट के माध्यम से आपको बता रहा हूं। 2 माह कर दिया गया, लेकिन, लेकिन इसको ना तो रद्द किया गया ना तो माना गया। अभी भी प्र-, प्रचलन में, प्रचलन में कहूं तो ये 3 ही माह है, 3 माह ही प्रचलन में है। ध्यान रखिएगा, 3 माह ही प्रचलन में है। और किसी को भी किसी भी चीज की सूचना प्राप्त करने का अधिकार होता है, सूचना प्राप्त करने का अधिकार होता है। यहां हम देख रहे हैं कि 22 से क्या मिल रहा है, एक तो सूचना प्राप्त करने का अधिकार को बढ़ा रहा है, राइट टू नो, हर चीज में राइट टू नो, ठीक है, सूचना प्राप्त करने का, हर चीज की जानकारी प्राप्त करने का एक मूल अधिकार होता है। और विधि व्यवसायी से ये आईपीसी को बढ़ावा देता है कि आईपीसी की धाराओं को भी सपोर्ट करता है। इतनी बातें हो गई। चलिए अब बात करते हैं आर्टिकल, अब आ-, बात करते हैं एक नए, अ, नए पार्ट की फंडामेंटल की, जो कहलाता है शोषण के विरुद्ध अधिकार। मैं लिख रहा हूं व्हाइट बोर्ड पे, शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। राइटिंग पे मत जाइएगा, राइटिंग मेरी अच्छी है, अच्छी खासी है, लेकिन यहाँ व्हाइट बोर्ड पे बनाना थोड़ा मेरे लिए मुश्किल होता है, इसलिए राइटिंग पे कभी मत जाइएगा, ठीक है। आप लोगों ने नोट्स भी देखा होगा मेरा, तो राइटिंग ठीक ठाक बनती है, व्हाइट बोर्ड पे नहीं बनता। शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये आर्टिकल 23 एंड 24 है। इसके अंतर्गत अनुच्छेद 23 और 24 ही आता है। अनुच्छेद 23 क्या कहता है? बालात श्रम, बालात श्रम और बालात श्रम और, और मानव दुर्व्यापार, मानव दुर्व्यापार, व्यापार, दुर्व्यापार, ठीक है, मानव दुर्व्यापार के खिलाफ संरक्षण प्रदान करता है, के खिलाफ संरक्षण प्रदान करता है। ध्यान रखिएगा, यहां पे मुझे दो वर्ड्स दिख रहे हैं कि बालात श्रम एक दिख रहा है और एक दिख रहा है मानव दुर्व्यापार। इसको सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने समय समय पर डिफाइन किया कि मानव बालात श्रम और मानव दुर्व्यापार क्या होता है। बालात मानव दुर्व्यापार में अंगों का तस्करीकरण, अंगों का तस्करीकरण, जो अंगों को बेचते हैं, जैसे किडनी बेचने की आए दिन आप न्यूज पढ़ते होंगे, आता रहता है, इसके खिलाफ भी संरक्षण प्रदान कर रहा है कौन? आर्टिकल 22, 23 हमारा, इसके खिलाफ संरक्षण प्रदान करता है। किसी को वैश्यावृत्ति, वैश्यावृत्ति के लिए मजबूर करना या कन्याओं को जो, अ, छोटी-छोटी बच्चियों को अपहरण करके उनके, अ, क्या होता है आप मुझसे भली भांति जानते होंगे, कितना दुखद है, उसके खिलाफ भी आर्टिकल 23 संरक्षण प्रदान करता है। और क्या है? और है वैश्यावृत्ति हो गया, देवदासी और देवदास प्रथा, देवदासी और दास प्रथा, देवदासी और दास प्रथा, को भी ये कह रहा है आर्टिकल कि मानव दुर्व्यापार के अंतर्गत आता है। दास प्रथा कि किसी को अपना गुलाम बनाना या गुलाम बनने के खिलाफ संरक्षण कौन प्रदान कर रहा है? article 23। अगर आपसे सवाल आए कि क्या गुलाम बनना, गुलाम ना बनना, ये कहूं गुलाम ना बनना, लिख रहा हूं, शायद मेरी वर्डिंग आपको समझ ना आए, गुलाम ना बनना, अगर एक सवाल मैं बना दूं, शायद आईएएस ने अभी तक ऐसा सवाल नहीं पूछा, गुलाम न बनना ये क्या एक fundamental rights है? तो आपका जवाब होना चाहिए जी हां है। किस आर्टिकल के तहत? 23 के तहत है। कैसे है? सुप्रीम कोर्ट ने व्याख्या किया, सुप्रीम कोर्ट ने व्याख्या की है। जैसे अगर, अगर एक सवाल आ गया इंटरनेट, इंटरनेट का प्रयोग, इंटरनेट का प्रयोग अगर लिखूं, ये क्या है? fundamental rights है, तो आपका जवाब होना चाहिए जी हां, क्योंकि आर्टिकल, अ, जब, अ, कस-, जम्मू कश्मीर का विलय किया, जम्मू कश्मीर का पुनर्गठन किया गया, तब इंटरनेट के प्रयोग पर सुप्रीम कोर्ट ने कमेंट किया और आर्टिकल 19 के तहत इसको fundamental rights बना दिया, स्वतंत्रता का अधिकार। अब इंटरनेट भी हमारे fundamental rights का, fundamental rights में आ रही है। ये थोड़ा बात छूट गई थी इसलिए बात कर रहा हूं। अब fundamental rights है तो इसका मतलब है राज्य का दायित्व है कि इसको पूरा करें। इसलिए देखिए आजकल फ्री वाईफाई का चलन चल रहा है कई दिनों से, जब से सुप्रीम कोर्ट ने कमेंट किया है तब से और ज्यादा हो रहा है। ये बात तो बात कर लेते हैं। गुलाम न बनने का अधिकार article 23 के अंतर्गत आता है। एक बात आती है देवदासी, देवदासी, देवदासी प्रथा को जब खत्म किया गया, देवदासी को जब fundamental rights के तहत कि देवदासी न बनने का अधिकार दिया गया, तो थोड़ा सा धर्म आ गई बीच में। धार्मिक संस्थाओं ने इसका विरोध किया कि देवदासी कोई दासी थोड़ी ना होती, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसकी व्याख्या भली भांति किया है। आप इंटरनेट पे डाल सकते हो, यहाँ पे बातें करना शायद वो टाइम ज्यादा लेना होगा, ठीक है। यहां बालाश्रम आता है, बालाश्रम, यहां पे बालाश्रम की बात आती है, ठीक है। देखते हैं बालाश्रम क्या है भाई। दूसरा शब्द है बालाश्रम। बालाश्रम के अंतर्गत बध-, बधुआ मजदूरी कराना, बधुआ मजदूरी, और एक शब्द लिख रहा हूं बेगारी, बेगारी, किसी से काम बिना वेतन के, बिना वेतन के काम कराना बेगारी आता है। और बधुआ मजदूरी समझते होंगे, जबरदस्ती काम कराना, बंधन में बना के देना। ये पुराने समय में आप अगर ब्रिटिश काल के इतिहास को पढ़ेंगे तो बधुआ मजदूरी हर एक, हर एक किसान संगठन की बड़ी प्रॉब्लम थी। बधुआ मजदूरी पूर्वोत्तर राज्य में जो किसानों को ले जाते थे उनके खिलाफ बहुत अच्छे से विस्तार से चर्चा करेंगे इसकी, जब हिस्ट्री पढ़ाएंगे, मौका लगेगा, जल्द ही हिस्ट्री आने वाला हूं।
ठीक है, बेगारी, बेगारी का जब सवाल आया तो एक सवाल ये हुआ बेगारी में, मैं अपनी तरफ से पर्सनल उठा रहा हूं इस चीज को, मैंने कहीं पढ़ा हुआ है। बेगारी करना, ये जो महिलाएं, जो महिलाएं होती हैं, वुमेन होती हैं, ये घरों में जो श्रम करती हैं बिना पैसे के, जो योगदान देती हैं अर्थव्यवस्था में, क्या ये एक तरीके का बेगारी है? ये सवाल सामने आया था। तो इसमें श्रम, श्रम योगदान कर रही हैं बिना पैसे के, तो इसके लिए मेरे ख्याल से जो कमेंट आया था, बहुत अच्छे या बुरे कमेंट आए थे इस पे, जो मैंने पढ़ा, वो अपने ही परिवार अपने बच्चों के लिए कर रही है, तो इसलिए ये बेगारी नहीं हुआ, बेगारी नहीं हुआ। ठीक है, बहुत सारे लोग इसको बेगारी मानते हैं, लेकिन आप जब भी आइएगा एक आईएएस स्टूडेंट की तरह इसको मत मानिएगा, मेरा कहां मानिएगा तो। ठीक है, article 23 हो गया। article 23 में और कुछ तो नहीं छूटा। हाँ, अब article 23 का जो अपवाद में बात करूं तो, अपवाद की बातें करूं तो, अपवाद, अपवाद समझ रहे हैं ना, क्या है अपवाद इसका, कि article 23 के अपवाद क्या हो सकते हैं। राज्य को यह अधिकार प्राप्त है कि वह सार्वजनिक कार्य के लिए, सार्वजनिक कार्य या अति आवश्यक या भारत की अखंडता और एकता के लिए, जैसे कि आपको इक्यावन ए में लिखा मिल जाएगा, उसके लिए कार्य को अनिवार्य कर सकता है, कार्य अनिवार्य कर सकता है, वो भी निशुल्क, निशुल्क अनिवार्य कर सकता है। तो ये कर सकता है राज्य, ये अच्छी बात है, ये हमारे भारतीय संविधान की एक अनूठी विशेषता है, एक अनूठी विशेषता है। इसलिए, इसलिए ध्यान रखिएगा, ये अपवाद तो है लेकिन गलत नहीं है। अगर भारत के लिए आपको सेवा करनी पड़ रही है, अपने देश के लिए सेवा करनी पड़ रही है, तो ये गलत नहीं है, राज्य को ये अधिकार होना चाहिए। ठीक है, ये हुआ इकलौता अपवाद है इसका। अब चलिए 24 की बातें करते हैं। 24 में क्या लिखा गया, 24 में बड़े शॉर्टकट में निपटाएंगे इसको, ज्यादा लेंगे नहीं इसमें टाइम। 24, बालकों के, बच्चों के, बालकों मतलब 14 वर्ष तक बालकों के कारखानों में कार्य करने से निषेध देता है। क्या करता है ये निषेध, मतलब रिस्ट्रिक्ट करता है। बालकों के, बच्चों के 14 वर्ष के पहले, 14 वर्ष के पहले जितने भी बच्चे हैं उनको कार्य करने से, कारखानों में कार्य करने से रोकता है। इसकी जो सबसे मुख्य बात होगी वो होगा इसमें पास्को एक्ट, ठीक है, 2005 में जो आया था, अभी हाल ही में 2019 में इससे बहुत बड़ा संशोधन किया गया। इसकी बात मैं अलग से करना चाहूंगा करंट अफेयर में, या इसकी बात यहाँ पे मैं शॉर्टकट में तो बिल्कुल नहीं करना चाहूंगा पास्को एक्ट के बारे में कि किस प्रकार इसने बालकों का संरक्षण किया है, बालकों और महिलाओं को संरक्षण प्रदान करता है ये, ठीक है। यहाँ पे मैं बात नहीं करूंगा, मैं बात कर रहा हूं कि अब मैं बात जो करने चल रहा हूं उसको देखिए। मैं बात करने चल रहा हूं एक कि कारखानों में कार्य करने से निषेध लगा दिया सुप्रीम fundamental rights ने। तो एक सवाल उठा, उन बच्चों का क्या होगा जो अपने परिवार और अपनी रोजी रोटी अपने पेट पालने के लिए वर्क करते हैं, ठीक है, या उन बच्चों का क्या होगा जो अपने टैलेंट के दम पे कार्य कर रहे हैं। तो ये बड़ा सवाल उठा, तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पे काफी ढिलाई दी है, उसके बारे में विस्तार से चर्चा होगी। काफी ढिलाई दी गई है कि अपने परिवार को, अपने पेट को पालने के लिए, अपने पेट को पालने के लिए हल्का काम कर सकता है, हल्का काम कर सकता है। अभी हल्का क्या होता है इसके बारे में आप विस्तार से जानते होंगे अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो सीरियसली तो। अब चलिए बात करते हैं जो एक बात आती है धर्मनिरपेक्षता जिस पे बना हुआ है, धर्म की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता आर्टिकल 25 से लेके 28 तक दिया गया है। धर्म की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता अनुच्छेद 25 से लेके 28 तक दिया गया है। ये धर्म की स्वतंत्रता प्रदान करने, प्रदान करके धर्मनिरपेक्ष राज्य का भी निर्माण करेगा। धर्मनिरपेक्ष राज्य, ठीक है, धर्मनिरपेक्ष पंथ निरपेक्ष दोनों लिख रहा हूं, पंथ निरपेक्ष राज्य का निर्माण करेगा। चलिए लिख दिया हूं तो इसकी भी बात कर लेता हूं। जब, जब धर्मनिरपेक्ष पंथ निरपेक्ष की बात होगी तब देखते हैं कि भारत में पंथ निरपेक्ष को ज्यादा किया गया। देखिएगा आप जब प्रस्तावना पढ़ेंगे, प्रस्तावना जो मैंने पढ़ाया वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, या प्रस्तावना बाई Ashutosh पांडे लिखिएगा मिल जाएगा, या मेरे आर्टिकल्स जो, जो मैंने पढ़ा रखा संविधान और राज्य व्यवस्था करके मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है, जिसमें ये प्लेलिस्ट में सारे वीडियोज एक तरफ सीक्वेंस मिलेगा, आप ढूंढ के उसको करिएगा। अगर नहीं मिल रहा है तो मैंने पिछले वीडियोज में अपने नंबर दिए हुए हैं, उस पर आप कमेंट आप कर सकते हो, वहां मिल जाएगा। या मुझे टेलीग्राम या कहीं पे भी आप मुझे इसी नाम से खोजिए, future with ashutosh, future with ashutosh, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा मेरा, टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, आपको फेसबुक पेज मिल जाएगा मेरे नाम का। अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप फॉलो करिए, इसको ज्वाइन करिए। यहाँ पे आपको कुछ पीडीएफ मिलेंगी जो मैं पढ़ाता हूँ, एक साथ मैं पीडीएफ बनाता हूँ तो वो सब चीज़ें मिल जाएंगी मेरे हैंड राइटिंग की। जो ये नोट्स पढ़ा रहे हैं आपको दिखा देता हूँ, ये नोट्स मैं एक दिन बैठूंगा, बाकायदे फ़ोटो खींचूंगा और आपको भेज दूंगा उसी टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। अभी कुछ ही नोट्स मैंने अपलोड कर पा, मैं अपलोड कर पाया हूँ। आपके कमेंट आते हैं सर आपके हैंड राइटिंग नोट्स, तो ये नोट्स आपको मिल जाएगी, टेंशन मत लीजिए। मैं जैसे ये क्लास ले रहा हूँ ना, तो इसके बाद मैं इस नोट्स को आज मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, इसके पहले वाले भी आज मैं रात में अपलोड कर दूंगा, आज नहीं तो कल तक मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। हाँ <clears throat> चलिए बात कर रहे हैं, आज रात ही कहाँ बची, रात के बारह बज रहे हैं तो रात कहाँ बची। चलिए article 25 कहता है अंतःकरण की धर्म को अबाध रूप से, अबाध रूप से मानने की और प्रसार करने का अधिकार article 25 देता है। यहां पर देखिएगा अंतःकरण की, मैं शब्दों को रेड कलर से कर रहा हूं, धर्म को अबाध रूप से, अबाध रूप से मानने की, प्रसार करने की अधिकार प्रदान करता है। तीन प्रकार के अधिकार दे रहा है। चलिए मैं इनको लिखता हूं। अंतःकरण की, अंतःकरण की, आप किसी भी धर्म को, भारत में किसी भी धर्म को मान सकते हो, उसको आप मान सकते हो, उसको अंतःकरण कर सकते हो। इसके लिए आपको स्वतंत्रता प्रदान करती है। कौन स्वतंत्रता प्रदान कर रहा है? संविधान स्वतंत्रता प्रदान कर रही है। ये आपका मौलिक कर्तव्य है, मूल कर्तव्य है, जिसको आपसे कोई नहीं छीन सकता। अगर ये कोई छीन रहा है तो आप सुप्रीम कोर्ट जाइए, आपके fundamental rights का वायलेशन हो रहा है, ठीक है। अंतःकरण की आप किसी भी चीज को मान सकते हो। धर्म के अबाध रूप से मानने की, आप भक्ति करो किसी भी धर्म की, किसी भी धर्म की भक्ति करो, चाहे आप हिंदू मुस्लिम, ये सब कुछ नहीं है। भारतीय संविधान के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है, ये तो सिर्फ राजनीतिक पहलुओं ने बना रखा है, ऐसा कुछ नहीं है कि आप हिंदू हो मुस्लिम है, ऐसा कुछ नहीं। आप किसी भी धर्म को, किसी भी धर्म को मानिए, बखूबी मानिए, अपना व्हाट्सएप स्टेटस डालिए, ठीक है, लोगों को प्रवचन दीजिए, ठीक है, ये सब 25 दे रहा है। आप प्रवचन दीजिए, व्हाट्सएप स्टेटस डालिए, स्टेट लोग देखिए, इसमें घुल जाइए, भक्ति करिए, ये सब 25 दे रहा है, आपको कोई रोक नहीं सकता। रोक रहा है तो सुप्रीम कोर्ट बैठा है आपकी बातें सुनने के लिए, आप वहां पे जा सकते हो, ठीक है। अबाध रूप से प्रसार करने की, किसी भी धर्म को, मैंने कहा ना व्हाट्सएप स्टेटस वाली प्रवचन दीजिए, फैलाइए फैलाइए, कोई दिक्कत नहीं, कोई मना करने वाला नहीं है भारत में। ये जो अधिकार है article 25, ये नागरिकों के लिए, नागरिकों के लिए सिटीजन और सिटीजन और फॉरेनर दोनों के लिए है। सिटीजन और फॉरेनर दोनों के लिए है, किसी भी व्यक्ति के लिए है। किसी भी व्यक्ति को अंतःकरण की, किसी भी व्यक्ति को किसी भी धर्म के अंतःकरण की, धर्म को अबाध रूप से मानने की और उसके प्रसार करने का अधिकार article 25 प्रदान करता है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। अब 26 की बातें करते हैं। आप किसी भी धर्म के, किसी भी धर्म को अपना सकते हो, उसका प्रसार कर सकते हो, ये तो article 25 दिया। 26 कहता है आप किसी भी धर्म के मैनेजमेंट को देख सकते हो। इसमें दो चीजें हैं, आप किसी धर्म को, धार्मिक संस्था को, संस्था को स्थापित कर सकते हो, स्थापित कर सकते हो, ठीक है, और इसके अलावा उसका पोषण कर सकते हो, पोषण कर सकते हो और उसमें प्रबंधन कर सकते हो, अपने हिसाब से प्रबंधन कर सकते हो। ठीक है, ये सारी बातें हैं, प्रबंधन कर सकते हो, प्रबंधन कर सकते हो और प्रशासन कर सकते हो, प्रशासन कर सकते हो। ये सारे अधिकार आपको fundamental rights के थ्रू मिला हुआ है, आपसे कोई छीन नहीं सकता। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं article 27 की। छोटे छोटे आर्टिकल्स हैं, बहुत ज्यादा टाइम नहीं ले रहा है। article 27 कहता है, 27 कहता है कि किसी भी धार्मिक संस्थान के लिए आप करों का संग्रहण कर सकते हो, करों का संग्रहण, करों का संग्रहण कर सकते हो, कर लगा सकते हो, लगा सकते हो, उगा सकते हो, वो मतलब उसको वसूल सकते हो, वसूल सकते हो आप, कोई भी व्यक्ति, चाहे वो नागरिक हो चाहे गैर नागरिक हो, स्वेच्छा से, लेकिन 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 अनिवार्य नहीं है, अनिवार्य नहीं है। आपसे कोई चंदा मांगने आए तो वो उसकी fundamental rights का अधिकार, fundamental rights है, लेकिन आपका ये भी fundamental rights है, आप दें या ना दें, ये आपको संरक्षण प्रदान करता है। ठीक है, करों के संग्रहण की अब बात ये आती है, करों के संग्रहण की। करों के संग्रहण में एक बात आप ध्यान रखिएगा, ये article 27 यह भी अधिकार देता है कि राज्य किसी भी धर्म के लिए कर का संग्रहण, कर का संग्रहण व सुरक्षा, सुरक्षा नहीं करेगा, नहीं कर सकता। ठीक है, ये आप क्वेश्चन जरूर गलत करके आओगे। आईएएस ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है कि राज्य को यह अधिकार नहीं है कि कर का संग्रहण और सुरक्षा प्रदान करे जैसा कि यूरोपीय देशों में होता है। एक प्रश्न आया था धर्मनिरपेक्ष, किस, आ, किसी साल मेंस में क्वेश्चन आया था, धर्मनिरपेक्ष जो शब्द है यह किस प्रकार डिफर है यूरोपीय सभ्यता में, यूरोप में और भारत की धर्मनिरपेक्ष में किस प्रकार की भिन्नता है। तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि article 27 के तहत राज्य किसी भी धर्म को पोषण, पोषण व संरक्षण नहीं प्रदान करेगा। ठीक है, अगर प्रदान करेगा, सभी धर्म समान है, भारत के लिए सभी धर्म समान है, सभी समान है, ठीक है, सभी समान है, सभी समान है, लेकिन किसी को संरक्षण, संरक्षण प्रदान कर रहा है, लेकिन किसी विशेष को, किसी के वायलेशन करके किसी विशेष को संरक्षण प्रदान नहीं करेगा। यही वो अधिकार है, यही वो fundamental rights है जिसके तहत अभी आपने देखा होगा कि, अ, राम बाबरी मस्जिद, राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, राम मंदिर का जो निर्माण हो रहा है, राम मंदिर वाले निर्माण में अयोध्या का जो निर्णय हुआ है सुप्रीम कोर्ट का, इसी अधिकार के तहत न्यूट्रल होके, न्यूट्रल होके निर्णय दिया गया है। ठीक है, ये बातें होगी। अब अठ-, 28 कहता है धार्मिक शिक्षा में उपस्थित होने का अधिकार। 28 जो कहता है, एक आर्टिकल जो बचा हुआ है, इसके बाद मैं, अ, जाते जाते अपने वीडियोस में लास्ट में मैं पूरे आर्टिकल्स को एक बार फिर से रिवीजन करा देता हूं, जिससे आपको लगभग लगभग याद हो जाए। मैं ऑन स्क्रीन चला दूंगा, आप देख सकते हो उसको। 28 कहता है किसी शिक्षण संस्थान में, किसी शिक्षण संस्थान में धर्म की उपासना, उपासना व शिक्षा प्रदान करने का अधिकार है। शिक्षण संस्थान में, किसी धार्मिक शिक्षण संस्थान में, जैसे किसी हिंदू परिवार का हो, मुस्लिम परिवार का हो, सिख परिवार ने अपना जो धर्म वाला लगा है या पर्सनल जो शिक्षण संस्थान है, प्राइवेट संस्थान है, उसमें धार्मिक उपदेश, उपासना, प्रार्थना धर्म के आधार पर करा सकता है। ठीक है, ये आपका fundamental rights है। लेकिन ध्यान रखिएगा, लेकिन राज्य द्वारा पूर्ण पोषित, राज्य द्वारा पूर्ण पोषित जो शिक्षण संस्थान है, शिक्षण संस्थान है उसमें धर्म की उपासना नहीं कराई जा सकती। ध्यान रखिएगा, आपको आईएएस यहीं से प्रश्न पूछेगा, इंपॉर्टेंट है ये जो लाइन लिख रहा हूं लेकिन वाले आईएएस यही सब सवाल पूछता है। राज्य द्वारा पूर्ण पोषित किसी भी शिक्षण संस्थान में धार्मिक उपासना प्रार्थना नहीं दी जा सकती। अगर दी जाएगी तो वो धर्मनिरपेक्ष की तरह शिक्षण दी जाएगी। ठीक है, ये बात हुई। अब बात आती है कि यहां पे आर्टिकल 28 एक चीज और डिफाइन कर रहा है। वो क्या कर रहा है आर्टिकल 28? एक बात को और डिफाइन कर रहा है। कौन सा? आर्टिकल 28 चार प्रकार के शिक्षण संस्थानों को बताता है। कौन कौन से? एक तो है राज्य द्वारा पोषित व स्थापित, ठीक है, राज्य द्वारा पोषित और स्थापित एक शिक्षण संस्थान है। दूसरा राज्य द्वारा पोषित, राज्य द्वारा, राज्य द्वारा प्रशासन किया जा रहा है, प्रशासनिक या पोषित कह दूं, लेकिन स्थापना कभी किसी और ने किया था, स्थापना किसी न्यास ने किया था, किसी बॉडी ने किया था, ठीक है। अब है कि राज्य द्वारा, राज्य द्वारा मान्यता प्राप्त, मान्यता प्राप्त कहते हैं ना, मान्यता प्राप्त है, मेरे स्कूल का मान्यता प्राप्त है, जैसे मेरा जो स्कूल है उसमें भी मान्यता प्राप्त है राज्य द्वारा। एक है राज्य, राज्य द्वारा वित्त पोषित, वित्त पोषित, राज्य द्वारा वित्त पोषित, जिसे एडेड स्कूल कहते हैं। जैसे कुछ एडेड स्कूल के नाम आपके क्षेत्र में होंगे, आप जानते होंगे कि राज्य मतलब सरकार उसको वित्त पोषण करती है, उसका वित्त पोषण करती है। एक तरीके के कह दूं अर्ध सरकारी है। एक होता है सरकारी, एक होता है अर्ध सरकारी, और एक है, एक है जो कि नॉर्मल प्राइवेट स्कूल है, और एक है जिसकी प्रशासन अब, अ, करने लगा स्कूल, जैसे महाराजाओं द्वारा स्थापित किया गया था। इस तरीके के स्कूल हैं। तो उम्मीद कर रहा हूं मैंने इस वीडियो में आपको आर्टिकल 22 से लेकर 28 तक बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाया है और आप पूरी तरह समझ गए होंगे। वीडियो के लास्ट में मैं चला रहा हूं पूरे आर्टिकल्स को, उसके पहले आपको बताऊंगा कि अब जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें आर्टिकल 29 से लेके 32 तक मैं कवर करूंगा। ये थोड़ा लंबा क्लास हो सकता है या देखेंगे किस हिसाब से होगा, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूं आप सकुशल होंगे और मेरे चैनल को subscribe किए होंगे। अगर नहीं किए हैं तो जाते जाते subscribe कर दीजिए। अच्छा लगा है वीडियो तो लोगों के, लोगों तक इसको शेयर करिए और मेरी मदद करिए लोगों तक इस चैनल को पहुंचाने में। धन्यवाद।
बारह, राज्य की परिभाषा। तेरह, कानून जो fundamental rights से असंगत है रद्द माने जाएंगे। चौदह, कानून के समक्ष समता। पंद्रह, धर्म, जाति, नस्ल और लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। पंद्रह, अवसर की समता। सत्रह, अस्पृश्यता का अंत। अठारह, उपाधियों का अंत। नाइनटीन, अभिव्यक्ति की आज़ादी। ट्वेंटी, अपराधियों के लिए दोष सिद्धि से संरक्षण। ट्वेंटी वन, जीवन का अधिकार। ट्वेंटी वन ए, शिक्षा का अधिकार। ट्वेंटी टू, गिरफ्तारी से संरक्षण। ट्वेंटी थ्री, मानव व्यापार और उनका संरक्षण, बालाश्रम संरक्षण। ट्वेंटी फाइव, धर्म की स्वतंत्रता। ट्वेंटी सिक्स, धार्मिक प्रबंधन की स्वतंत्रता। ट्वेंटी सेवन, धार्मिक प्रबंधन में कर भुगतान की स्वतंत्रता, वो कर ले सकते हैं। ट्वेंटी एट, शैक्षणिक संस्थान में धार्मिक उपासना की जा सकती है। अल्पसंख्यक हित संरक्षण नाइन, ट्वेंटी नाइन। थर्टी, शैक्षणिक संस्थान और चलाने की और खोलने का अधिकार। थर्टी टू, संवैधानिक उपचार।